इस वक्त देश में ऑनलाइन ठगी के मामले काफी बढ़ चुके हैं। आए दिन यहाँ नकली लिंक और फेक आईडी बनाकर लोगों से पैसे ठगने के कई मामले सामने आ चुके हैं। इधर अब इंटरनेट मीडिया, टेलीग्राम व व्हाट्सएप को शातिर ठगों ने अपना नया हथियार बनाया है, जिसके जरिए वो लोगों को ठग कर उनसे पैसे ऐंठते हैं। ऐसा ही एक ऑनलाइन ठगी का मामला मध्य प्रदेश के उज्जैन से सामने आया है, जहां कुछ ठगों ने एक औरत से ऑनलाइन टास्क का झांसा देकर दस दशमलव दो एक लाख रुपए की ठगी की वारदात को अंजाम दिया है। आइए जानते हैं क्या है पूरा मामला। मैं हूं सपना और आप देख रहे हैं प्रदेश तक। दरअसल नागझिरी थाना क्षेत्र के साई धाम कॉलोनी निवासी राहुल सोनी और उनकी पत्नी ने YouTube पर कुछ वीडियोस लाइक किए थे, जिससे उन्हें तीन बार डेढ़ सौ रुपए मिले थे, जिसके बाद उन्हें अगले टास्क का झांसा देते हुए टेलीग्राम ग्रुप पर ज्वाइन करवाया, जिसके बाद सोनी का क्रेडिट स्कोर बढ़ा हुआ बताकर उससे लगातार रुपए जमा करवाए गए। सोनी ने ठगों द्वारा दिए गए बैंक खातों में धीरे धीरे दस दशमलव दो एक लाख रुपए जमा कर दिए। ठगों ने उन्हें कमीशन सहित रुपए वापस करने की बात कही थी, लेकिन उससे पहले फिर से रुपए की मांग की गई थी, जिसके बाद दंपत्ति को टास्क को लेकर शक हुआ। इस मामले पर नागझिरी पुलिस व राज्य साइबर सेल को शिकायत की गई। फिर अब लगातार पुलिस ठगों की तलाश में जुटी हुई है। अब इन बढ़ते ठगी की वारदातों के साथ लोगों के लिए सावधानी बरतना बेहद ही जरूरी हो गया है। आप इन ठगों से बचने के लिए हमेशा ये बात सुनिश्चित करें कि किसी भी फेक या अनजान व्हाट्सएप पर अपना पर्सनल डिटेल्स किसी के साथ भी शेयर ना करें और किसी भी अनजान वेबसाइट या ऐप पर अपने पैसे लगाने से बचें। आप ऐसे ही देश और दुनिया की खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ Pradesh Tak पर।